Hello everyone, welcome back to my channel Maa Beti easy recipes. तो गाइज़ आज मैं आपके लिए एक ही वीडियो में बहुत ही दो तरीके की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ और अगर इसे आप बच्चों के लंच में भी देते हो तो बहुत ही ज़्यादा उन्हें यमी लगता है और वो तो पूरा लंच फिनिश करके लाते हैं। तो जब भी मैं इसे बनाती हूँ तो मेरे बच्चों के मतलब मतलब वो तो खुश हो जाते हैं। तो फटाफट से देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं इस रेसिपी को, ठीक है। तो उसके लिए हमने यहाँ लिए पाँच से छः उबले हुए आलू, जिसे हमने थोड़ा सा क्रैश कर लिया था, क्रश कर लिया था, जिसे मतलब दबा लिया था। उसके बाद एक प्याज है, थोड़ा सा अदरक है, अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट और मिर्चा, और यहाँ हमारा बारीक कटा धनिया पत्ती। और उसके बाद हम लेंगे चावल का आटा, इसी से हम डो बनाएँगे आज। तो थोड़ा हम गहरे बर्तन में इस चावल के आटे को डाल लेते हैं। फिर हम लेंगे यहाँ गर्म पानी। जिस कटोरी से हमने चावल का आटा लिया था एक कटोरी, उसी से हम एक कटोरी गर्म पानी हम थोड़ा थोड़ा लेके मिक्स करेंगे। अभी गर्म पानी इसलिए हम किसी चम्मच की मदद से इसे मिक्स कर रहे हैं। थोड़ा थोड़ा हम कर रहे हैं, एक बार हमें पूरा नहीं डाल देना जिससे कि हमारा चावल का आटा गीला ना हो जाए। हम थोड़ा थोड़ा पानी इसमें डाल रहे हैं। फ्रेंड्स, तो अब मैं इस मतलब पानी को मैं छू सकती हूँ। तो अब मैं हाथ की मदद से इसे अच्छे तरीके से इसका डो बना लूँगी। पानी हमारा ठंडा हो गया इसलिए मैं इसे छू सकती हूँ। ये देखिए मैं हाथ से अब डो बना रही हूँ। अब आप एकदम चम्मच का यूज़ मत करिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा डो बन के तैयार है। इस ऐसे ही आपको डो एकदम बनाना है। देखिए ना ही ज़्यादा आपको बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं डो बनाना। और अब हमारे पास एक चम्मच पानी हमारा बच गया है उसका एक कटोरी में से। अब हम लेंगे रिफाइन ऑयल। हम अपने हाथ पे अच्छे तरीके से रिफाइन ऑयल को लगाकर मिक्स कर लेंगे इस आटे पे थोड़ा सा। अब हम इसे ढक के रखेंगे पंद्रह से बीस मिनट तक। तब तक के लिए हम अंदर की स्टफिंग जो हम भरेंगे वो उसकी हम तैयारी कर लेते हैं। तब मैंने यहाँ लिया है एक पैन और इसमें डाला रिफाइन ऑयल। और अब इसमें जाएगा मेरा जो मैंने एक बारीक कटा प्याज था हमारा, वो मैं इसमें डाल दूँगी। उसके बाद इसमें थोड़ा सा हम सौंफ डालेंगे, उसका थोड़ा फ्लेवर अच्छा आ जाता है। लहसुन का पेस्ट डाला मैंने, अब अदरक का पेस्ट, थोड़ी सी मिर्च डाल दी है। अब इन सारी अच्छी तरीके, अरे इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। हमारा जैसे प्याज गोल्डन ब्राउन कलर आएगा उसके बाद हम उसमें डालेंगे आलू। तो गाइस हमारा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है, प्याज थोड़ा भुन चुका है। उसमें हम डालेंगे पूरे अपने उबले हुए आलू। इसमें हम डालेंगे उसके बाद धनिया पाउडर, फिर डालेंगे थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर, फिर डालेंगे इसमें गरम मसाला अपना एक चम्मच। और हम यहाँ स्वाद अनुसार नमक नहीं, थोड़ा कम ही नमक डालेंगे क्योंकि हम आगे भी इसका नमक का यूज़ करेंगे। फिर हम डालेंगे हल्दी, इसमें जाएगी फिर मेरी लाल मिर्च पाउडर। आपको और तीखा पसंद है तो आप और डाल सकते हो।
ओके, अब मैं इसे दबा दबा के इसे मिक्स करूँगी जिससे आलू और मसाले अच्छे तरीके से अपने में मिक्स हो जाएँ। तो फ्रेंड्स, इसकी स्टफिंग भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, मतलब वाकई बहुत ही मस्त ही नाश्ता है। आप नाश्ते में बनाओ या खाने में बनाओ, बहुत ही ज़्यादा यमी और टेस्टी है। तो आप देख सकते हो मैंने अच्छी तरीके से आलू और मसालों को मिला लिया है। फ्रेंड्स, ऐसे ही देखिए हमारी स्टफिंग बन के पूरी अच्छी तरीके से तैयार है। आप अब मैं क्या करूँगी, थोड़ी धनिया पत्ती जो हमारी बारीक कट होकर तैयार हुई थी, अब हम उसमें डाल देंगे। इन्हें भी हम अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर लेंगे। तो फटाफट से हम देख लेते हैं अपने चावल के आटे वाली डो। तो डो एकदम हमारी परफेक्ट है। अब हम इसकी लोइयाँ तोड़ लेते हैं। छोटी छोटी में लोइयाँ एकदम जैसे पूड़ी की लोइयाँ तोड़ते हैं वैसे हम तोड़ेंगे। तो सारी हमारी लोइयाँ टूट के तैयार है। अब हम हथेलियों के बीच में रख के इसे दबाते हुए ऐसे हमें लोई बन के बना के तैयार करनी है। तो फ्रेंड्स, हमारी लोइयाँ बन गई हैं और ये जो हमारा स्टफिंग था हमारा ठंडा हो चुका है। ठीक है, अब हम एक लोई को लेंगे, ऐसे हम कटोरी शेप का, ऐसे जो अंगूठे की मदद से हम कटोरी शेप का बनाएंगे, जैसे आप फरा वरा भरते हो वैसे एकदम है। अब ये जो स्टफिंग का है उसका हम बॉल बनाकर इसमें डाल लेते हैं। अब हम अंगूठे की मदद से इसे अंदर की तरफ प्रेस करके इसका मुंह हमें क्या करना है, थोड़ा बंद करना है ऐसे। फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा आसान है। और अगर मान लीजिए आपका कहीं फट फट भी जाता है तो आप क्या करोगे, अगर आप अपने हाथ के बीच में रख के इसे गोल गोल करोगे तो वो परफेक्ट हो जाएगा। ऐसे आपको सारे काट लेने हैं। सब ये बन के तैयार होता है, मतलब रियली बानिए, इसके आगे समोसा मोमोज सब फीके पड़ जाते हैं। और अगर आप बच्चों के लंच में देते हो वो तो पूरा फिनिश करके लाते हैं भाई। और प्लीज़ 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 ज़रूर बनाइएगा और बच्चों के लंच में तो इसे ज़रूर दीजिएगा। तो आप और अगर आप इसे नाश्ते में बनाते हो या खाने में बनाते हो तो बहुत ही ज़्यादा यमी और टेस्टी बनता है। और पूरा खाना सब फिनिश करते नाश्ता तो मतलब वो पूछते रह जाएंगे मेहमान, अगर आप मेहमान को भी खिला देते हो वो पूछते रह जाएंगे कि आपने भाई कैसे बनाया। ठीक है, तो मैं एक अलग डिज़ाइन बना रही हूँ, ऐसे थोड़ा अलग है। ये देखिए, ऐसे भी आप बना सकते हो या सर्कल भी बना सकते हो। ठीक है, तो ये हमारा स्टफिंग बच रहा है। अब हम क्या करते हैं, ऐसे तो हमारा सादा सादा अच्छा नहीं लग रहा है, तो पहले हम क्या कर लेते हैं, ये हमारा एक भगोना है, उसमें हमने आधा आधा भगोना हमने पानी डाला था। अब ये हमारे पास एक छन्नी ऐसे होता है ना, उस पर हम थोड़ा सा रिफाइन ऑयल लगा के इसे ढक के उबलने के लिए, मतलब बॉयल होने के लिए रख देते हैं। अब क्या है, ये ऐसे सादा सादा है तो थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है, तो हमारे पास जो फोका होता है जिससे हम मैगी खाते हैं, हम उससे लेकर ऐसे डिज़ाइन लगा देते हैं, जैसे कि डिज़ाइन से तो और अच्छा लगने लगता है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हो ऐसे आपको डिज़ाइन सब में बना देनी है।
डिज़ाइन से इसका लुक और भी प्यारा आ जाता है। और तो ऐसे ये जो लंबा मैंने वाला, मैंने जो लंबा वाला बनाया था उस पर मैं ऐसा डिज़ाइन बना देती हूँ। तो देखिए हमारा डिज़ाइन बन चुका है सब पे। अब हम पानी को चेक कर लेते हैं, हमारा पानी कितना अच्छे से बॉयल कर रहा है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा छन्नी था उसमें हम सारे बॉल्स को रख दे जाएँगे। हमने सारे बॉल्स को रख दिया। अब इसे ढक देंगे और दो मिनट बाद हम फटाफट से इसे क्या करते हैं, पलट लेते हैं। दो मिनट बाद हमें तुरंत पलटना है। देखिए, और फिर एक बार और हम ढक के क्या करेंगे, जब हमारा फिर उसके बाद दो मिनट होगा फिर हम खोल के देख लेते हैं। उसके बाद अब हमारा ये बन के तैयार है। हम थोड़ा से अब हम क्या करेंगे, जब हम बन के तैयार है फटाफट से निकाल लेते हैं प्लेट में हम। तो फ्रेंड्स, एक ये रेसिपी हो गई। मैंने कहा था इस वीडियो में आपको दो रेसिपी देने वाली हूँ। तो पहली रेसिपी ये है, अगर आपको और भी ज़्यादा स्पाइसी खाना है तो अब हम क्या करेंगे, उसके लिए हमने यहाँ लिया है पैन और थोड़ा सा इसमें हम रिफाइंड ऑयल डालेंगे। उसके बाद डालेंगे बारीक कटा एक टमाटर डालेंगे बारीक कटा, और उसके बाद अब हम डालेंगे यहाँ थोड़ा सा नमक, क्योंकि हमने स्टफिंग में पहले नमक डाला है। और इसमें जाएगा फिर हमारा हल्दी, थोड़ा सा हमारा हल्दी है। अब हम इसे अच्छे तरीके से चलाएंगे, पकाना है हमें, मतलब एक तरह से टमाटर हमारा गल जाना चाहिए। और जो हमारा फिर बॉल बन के तैयार हुआ था, देखिए हमारा टमाटर गल के तैयार है। अब जो हमारा जो बॉल्स हमने बनाए थे, अब हम इसमें डालेंगे, हमें स्पाइसी खाना है तब मैंने इस हमने सारे इसमें डाल दिए हैं। अब हम इसे अच्छे तरीके से चलाएंगे। ये हमारा मैगी मसाला है, पूरा ऑप्शनल है, आप अगर डालना चाहो तो डाल सकते हो, बट इससे क्या है, हमारा जो फ्लेवर है बहुत ज़्यादा टेस्टी यमी आता है, तो मैंने इसे डाला है। और अच्छे तरीके से चलाते रहिएगा, अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। तो फ्रेंड्स, हमारा लीजिए बन के तैयार है, बहुत ही ज़्यादा यमी है। और मतलब जैसे ही बनता है ना, मेरे मतलब मुझे तो बहुत ज़्यादा यमी लगता है, मेरे बच्चों को भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ऊपर से हम थोड़ा धनिया का पत्ती डाल देते हैं, जिससे कि गार्निशिंग कर लेते हैं, जिससे कि और भी सुंदर लगने लगे, इसका लुक प्यारा लगने लगे। ठीक है, जब भी बनता है कि मतलब मेरे बच्चे तो मतलब मतलब पीछे ही पड़ जाते हैं कि मम्मा जल्दी बनाओ जल्दी बनाओ। और लंच में तो ज़्यादातर मैं उन्हें यही देती हूँ, क्योंकि एक तरह से हेल्दी भी है और टेस्टी भी बहुत ज़्यादा बनता है। तो आइए मैं दिखाती हूँ काट के कैसा ये मतलब इसका अंदर का भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो का लिंक आपको पहले मिल जाए। Bye bye, thank you for watching video.